आज मैं आपके साथ पालक पनीर की सबसे आसान और टेस्ट रेसिपी शायर करने वाली हूँ और साथ में तीन टिप्स भी देने वाली हूँ इसलिए वीडियो को लास तक जरू देखे क्योंकि ये वीडियो आपके लिए इंपोर्टेट होने वाला है ठोटेट ऑन भूंडेका स्क्केशनमं भी षाइब कर दोग दोगे अ मुझी सबस्क्राइब करें पालक वालक की जरीट होड़े 7 को मेरे चाइन कर चाहते हूँ आपको अध्यक पिनापने आपके मेरे उमुहां नहीं सबसक्राइब करें कि अब टीप नमबर टू यह है कि हमें पालक को बॉइल वाटर से निकाल के थंडे पानी में डालना है जिसमें कि आइस क्यूब हो उससे क्या होगा कि हमारे पालक का कर जो कलर है वो ग्रीन ही रहेगा और उसे हमें फिर अभी पीस लेना है थी कि इस तरह से फाइन पेस्ट ब ब्राउन कलर आते तक इस तरह से रखली चॉप करना है हमें इसका फिर पेस्ट बनाना है बहुत बढ़िया चीप पाच-शे मिनिट लगते हैं इसके कारण क्या होता है कि जो अपना जो टेस्ट है मसाले का बहुत बढ़िया आता है अब इसे पीस लेना है फाइन पेस्ट इस तरह से बहुत बढ़िया अब इसे साइड में रख देंगे और एक पैन में हम 5-6 टेबल स्पून हम और ले ले लेंगे या फिर आप बटर भी ले सकते हैं इसमें मैंने वन टी स्पून जीरा डाला है और फिर हमने जो पैस्ट बनाए था वह हम इसमें डाल देंगे और अ आ गया है और जो अनन का पैस्ट उसने ओइल भी रिलीस कर दिया तो इस समय में हमें क्या करना है दो टेबल स्पून हम जीन जो गालिक पैस्ट डाल देंगे इसमें और इसे अच्छे से साटे कर लेंगे दो मिनिट के लिए और इसे भी हमें इन दोनों के मिक्षर को भी अच्छे से फ्रेग्रेंस आते तक बहुत ही बढ़िया खुश्बू चलने लगी है वैसे खुश्बू चलना चीए अब हम इसमें वन टीस्पून मैंने टर्मरिक पाउडर डाल दिया और दो टीस्पून मैंने डाला है उचिली पाउडर आप अपने टेस्ट की साब से भी मिज़िया तक चल ले अच्छे से और हम इसमें डालेंगे अपने टोमाडर प्यूरी मैंने इसमें मिडियम साइज की टॉमाडर लिए और उनकी प्यूरी बना लिया था मिश्बूर में और इसे डाल देंगे लिए बहुत बढ़िया हमारा पेस्ट ऐसा बन बनके रिए वह बहुत थी बढ़िया तो अब इसमें हम नमक डाल देंगे अपने स्वात के अनुजार मैंने देटी स्पून मैंने नमक डाला और इसमें कसूरी मेथी डालना न भूले कसूरी मेथी को थोड़ा सा मसल ले हाथ से और फेस में डाल दे जिससे कि इसकी जो फ्रेग्रंस में बढ़िया खुशबुचलती है देखिए अब यह जो पेस्ट है उसने और रिलीस करना स्टाट कर दिया तो ऐसे समय में हम उसमें अपना पालक का जो प्यूरे हो डाल देंगे और इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे बहुत ही बहतरी तरीके से हमारे एक मसाला ग्रेवी बन ग बला रख दिया है अब हमें इसमें पनीर डालना है बहत ही बढ़िया और सिप नबर 3 पनीड में तो टिप अधर कि इसे में अधा च्छाम का जो पाली सोगते है इसे मीदआ से सिर्वा टाहिर हो जाता है इस बहुन कि दूले से में मैंने आधा ग्लास पानी आड है क्वालात कम जेए के 2 मिनित रकने के बाद में हमारी पालक पनीर रेडी हो गया है बस इसमें 1 क्वाल क dw игр क्वाल के बन ना है और अच्छे से मिक्स कर लेना हे कि आप इस अपनीर के ब ऑबढề या और एक क्यूप बंड के उपनीर कर ले ढाल लाज है कर्मागर जार्म परोसें आपको ये मिर्स प्रस्पी के रगी आपको अप्राइग कर दो कर दो दो रूर्मागरम परोसें